एक वक्त हुआ करता था कांशीराम साहब और डॉक्टर लोहिया लोगों से जाते थे चंदे के रूप में दस रुपये, पाँच रुपये, सौ रुपये मांगा करते थे और कहा करते थे वे चुनाव लड़ेंगे। लेकिन आज का जमाना कुछ अलग ही है। भारतीय जनता पार्टी को एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए में से एक सौ तिरसठ करोड़ रुपए प्राप्त हुए हैं, वो भी सिर्फ गुजरात से। आपको लग रहा होगा मैं चौंकाने वाली खबर आपको बता रहा हूं, दरअसल चौंकिए मत, ये खबर पूरी तरीके से सही है। नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं National Dastak. वक्त बदल गया है, समय बदल गया है, अब राजनीतिक पार्टियां भी बदल गई हैं। भारतीय जनता पार्टी कहती है कि दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को गुजरात से एक सौ तिरसठ करोड़ रुपए मिले हैं, जबकि कुल चंदा आया था एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए। ग्यारह करोड़ में सारी राजनीतिक पार्टियां हैं, जिसमें CONGRESS शामिल है, जिसमें आम आदमी पार्टी शामिल है और जिसमें एक छोटी मोटी पार्टियां भी शामिल हो सकती हैं। लेकिन वे कौन से लोग हैं जो भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ गुजरात से एक सौ तिरसठ करोड़ रुपए चंदे के रूप में दान कर रहे हैं? कौन से लोग हैं? जांच होनी चाहिए। देश के तमाम टीवी चैनल के पत्रकार इन दिनों गुजरात में हैं। गुजरात में जाकर के आम लोगों की राय जान रहे हैं। आम लोगों में कौन से लोग आते हैं? आदिवासी, दलित, पिछड़ा, मुसलमान, अल्पसंख्यक, ये लोग किस तरफ हैं? ये लोग किसकी सरकार बनवा रहे हैं? अलग-अलग चैनल्स अलग-अलग तरीकों के प्रोग्राम चलाते रहते हैं। तो कोई कहता है माहौल क्या है, तो कोई कहता है गुजरात की जनता की राय, तो कोई अलग-अलग नाम देता है। लेकिन सवाल यही है, क्या किसी टीवी पत्रकार ने या किसी संपादक ने हिम्मत की ये जानने की ये जो रुपया आया है ये रुपया कहां से आया है? ADR की रिपोर्ट है, जांच होनी चाहिए, लेकिन जांच नहीं होगी। दूसरा मेरा सवाल यही है, मेहुल चौकसी, विजय माल्या, नीरव modi, ये लोग कहां पर हैं? इन लोगों ने देश छोड़ दिया, ये लोग देश में नहीं हैं, सारे गुजराती हैं। तो ये लोग BJP को किस तरीके से फायदा पहुंचा रहे हैं? विजय माल्या जेल में हैं, लेकिन उनकी तमाम कंपनियां ऐसी हैं जो भारत में काम कर रही हैं, भारत में इन्वेस्ट किया जा रहा है। तो जो इन्वेस्टर हैं वे लोग BJP को कितना फंड दे रहे हैं? जांच होनी चाहिए, खुलासा होना चाहिए, लेकिन हर कोई शांत है। लगातार अब अपोजिशन की जितनी पार्टियां हैं, आम आदमी पार्टी हो या CONGRESS पार्टी हो, हर कोई भाजपा को घेरने की कोशिश कर रहा है। इसीलिए BJP को पूंजीपति की सरकार कही जाती है। ग्यारह करोड़ में सारी पार्टियां सिमट गईं, लेकिन अकेले एक सौ करोड़ रुपए भारतीय जनता पार्टी को मिला है। हिंदुस्तान एक आर्टिकल लिखता है, हिंदुस्तान लिखता है, पांच साल में गुजरात से मिला एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का चंदा, अकेले BJP के खाते में आए एक सौ तिरसठ करोड़ रुपए। आगे हिंदुस्तान लिखता है, ADR की पिछले पांच वर्षों में चुनावी बॉन्ड के जरिए राजनीतिक फंडिंग पर एक रिपोर्ट सामने आई है। रिपोर्ट कहती है कि BJP ने गुजरात में फंडिंग का चौरानवे फीसदी हिस्सा हासिल किया है। यह रिपोर्ट मार्च 2018 से अक्टूबर 2022 तक सभी पार्टियों को कुल मिले एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए के चंदे पर आधारित है। इसमें अकेले BJP का हिस्सा एक सौ तिरसठ करोड़ रुपए है, जबकि वहीं CONGRESS को 10 करोड़ 50 लाख रुपए मिले हैं। आम आदमी पार्टी को 32 लाख रुपए का चंदा हासिल हुआ है, अन्य पार्टियों को 20 लाख रुपए मिले हैं। वहीं राष्ट्रीय स्तर की बात करें तो कुल एक हज़ार पाँच सौ इकहत्तर चुनावी बॉन्ड से BJP को 1519 मिले। भगवा को 2017-18 के बाद से खरीदे गए सभी चुनावी बॉन्ड का पैंसठ फीसदी या दो तिहाई हिस्सा प्राप्त हुआ है। एक बात और मैं आपको बता दूं, गुजरात में BJP को हर हाल में चुनाव जीतना है। मैं ऐसा इसीलिए कह रहा हूं कि ये सेमीफाइनल होने के साथ-साथ अगर BJP गुजरात में चुनाव हार जाती है, साल 2002 में क्या हुआ था गुजरात में आपको पता है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया है, लेकिन जो राजनीतिक पंडित हैं वे बताते हैं अगर गुजरात में BJP की हार होती है, BJP सरकार नहीं बना पाती, तो आप यकीन मानिए जितनी फाइलें दबी हुई हैं सारी फाइलें खुल जाएंगी और भारतीय जनता पार्टी का असली चेहरा सामने आ जाएगा। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी साम दाम दंड भेद हर एक तरीके से चुनावी मैदान में है। कल पहले फेज का मतदान होगा। भारतीय जनता पार्टी चाहती है किसी भी तरीके से चुनाव को जीत लिया जाए, क्योंकि modi की जो साख है वो दांव पर लगी हुई है। AMMITSHAH भले चुनाव ना लड़ रहे हों, लेकिन उनकी भी प्रतिष्ठा और साख दांव पर लगी हुई है। इसीलिए साख उनकी दांव पर है, क्योंकि साल 2002 में जो गुजरात दंगा हुआ था, गोधरा कांड जो हुआ था, उसका सच बाहर आ जाएगा और 2024 में BJP किसी भी कीमत पर चुनाव नहीं जीत पाएगी। दिल्ली के एमसीडी के चुनाव हों, गुजरात के चुनाव हों, हिमाचल के चुनाव खत्म हो गए, तो BJP के जो नेता हैं, प्रत्याशी हैं, ये लोग कहते हैं modi जी के नाम पे आप वोट दीजिए हमें, हमारे पास कोई और मुद्दा नहीं है। और अगर BJP गुजरात में चुनाव हार जाती है तो साहब ये जान लीजिए सारे काले चिट्ठे बाहर आ जाएंगे, देश की जनता के सामने बेनकाब हो जाएंगे। BJP का क्या हाल होगा किसी से छिपा नहीं रहेगा। इसीलिए BJP गुजरात चुनाव हर हाल में जीत करके रहेगी।
और जो एक करोड़ BJP को अकेले प्राप्त हुए हैं, उसको लेकर के आप क्या राय है? क्योंकि कौन से लोग पैसे दे रहे हैं आप सबको पता है। मेहुल चौकसी, नीरव modi, विजय माल्या देश छोड़ के भाग गए। टीवी मीडिया की हैसियत नहीं है वे लोग ये जान सके जो विजय माल्या, नीरव modi के इन्वेस्टर हैं, वे लोग किस पार्टी का समर्थन कर रहे हैं। वे लोग इनके पास नहीं जाएंगे कि नीरव modi, विजय माल्या के इन्वेस्टर सवाल पूछें आप लोग किसकी तरफ हैं। टीवी मीडिया वाले सिर्फ दलितों से, आदिवासियों से, महिलाओं से, पिछड़ों से इन लोगों से सवाल पूछते हैं, आपका क्या रुझान है, आप किसकी तरफ जा रहे हैं, आप किसको वोट कर रहे हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपकी क्या राय है, आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि गुजरात में कौन जीत रहा है और नीरव modi, विजय माल्या ये लोग किस पार्टी का समर्थन कर रहे हैं। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।